नमस्कार हिवाचल बुलेचिन में आपका स्वागत है पेश है आज की समझार मुख्यवंत्री श्वीजाराम ठाकुर ने स्वरको किला भारत रत्न लता मंगेशकर के निधन पर गहरा शोक विक्त किया है मुख्यवंत्री ने कहा कि लता मंगेशकर का जाना कला जगत के लिए अपुर्णी एक्षती है उन्होंने आजीवन स्वर और सुर की साधना की कलाक्षेत्र में उनका अनुकरणी ये योगदान कला जगत से जोड़े समस्त कलाकारों को सदैव प्रेरित करता रहेगा मुख्यमंत्री ने अपने शोग संदेश में कहा मुख्यमंत्री जगत में जो जितने भी मशूर गीत हुए है और फिल्म जगत के अलावा बाकी जितना भी उनका कलाक एक शेत्र में एक जोगदान रहा है उसको कभी भी भूलानी जा सकता है आज भी नई पीड़ी लतामगेश करके उन पुराने गानों को उसी तरह से याद करते हैं उनको गुन गुनाते हैं और उस दिष्टी से मैं समझता हूँ के तोहुत बड़ी क्षाती जो लतामगेश करके जाने से हुई है वो अपूर्ण यक्षाती है मैं उनको श्रधान जिल्य अर्थपित करता हूँ और ईश्वर उनकी आत्मों को शांती दे यही प्रात्न करता हूँ मुख्यमंत्री श्रीजयराम चाकुर ने आज मंडी जिला स्थित माता बगला मुखी मंदिर के लिए बनने वाले 800 मिटर लंबे बगला मुखी रोपवे की आधारशिला रखी यह रोपवे राजय का पहला रोपवे है जसका निर्मान ग्रामिन क्षेत्रों को रोपवे से जोडने के लिए भारत सरकार द्वारा स्विकृती मिलने के बाद नाबाड के विद्पोशन से किया जा रहा है श्रीजाराम ठाकुर ने बाखली में लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि इस रोपवे का निर्मान 50 करोड रुपवे की लागत से एक वर्ष के भीतर किया जाएगा उन्होंने कहा कि इस रोपवे का निर्मान मैसर्स, डोपल मायर, इंडिया प्राइवेट लिमिटेड और बेकम इंफ्रा लिमिटेड द्वारा एरियल ट्रामवे तकनीक और इंजिनीरिंग के C, E, N मानकों और निर्मान आधार पर किया जाएगा मुख्यमंत्री ने कहा एक फेज़ वहां से जाकर के मंदिर तक हो लिया लेकिन मंदिर इसमें आने बाला जो हमारा नेशन हाईवे का जो टूरिस्ट जब उस पर आएगा वहां से यहां पर भी आकर के कुछ वक्त गुजारेगा तो गुजारेगा जहां पर लोग आकर कि इसका भी आदन दिस्क लेएगा और आने बाले समय में बहुत सारी चीज़ों को लेकर कि हम यहां पर इसको डबलब करने जा रहे हैं फिको पार्क किनाते सको हमने बहुत सारी चीज़ों को बना कर पे दिया है और हमने अधिकारी की मार्क में इसका उदाटन करने के बाद तूरिस्ट को फोल सके और यहां स्पोर्स एक्टिविटी जो हाँ वाटर स्पोर्स एक्टिविटी यहां पर हम शुरू कर सके उससे बहुत बड़ा इस इलाके को टूरिज्ब जिक शेतर में कैट स्कूदर में लेगा और आज मुझ देश का पहला प्रोजेक्ट है जिसको नवाट की उच्टिविटी जो है रोपवे की जी-पी-आर तयार कर ली गई है उन्होंने कहा कि इसके अलावा कांग्राजिले में 605 करोड रुपे की लागत से बनने वाला पालमपूर, ठात्री, चोगान, जिला कुलु में 200 करोड रुपे की लागत से बननने वाला बिजली महादेव और जिला सिरमौर के शिर्गुल महादेव मंदिर से चूरधार तक रोपवे शामिल है। उन्होंने कहा कि 150 करोड रुपे लागत की मंडी में शिवधाम परियुजना का पहले चरण का कार्य तेजी से चल रहा है पूरा होने पर परियटकों और स्थानिय लोगों के लिए आकर्शन का केंद्र होगा। मुख्यमंत्री ने पंडोह में इंडस्ट्रियल एस्टेट पंडोह के प्रथम चरण का भूमी पूजन भी किया। यहां लगबग 30-35 चैट बनाए जाएंगे जिसमें मुख्यरूप से हथकरगा और फैशन डिजाइन को प्रात्मिकता दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा। आज हमने पंडोह में एक और कम इंडस्ट्रिल एरिया का फेजवन का जो हैं भूमी पूजन आज हमने किया। और ये भी हमारे इस इलाके के लिए खासतोर से एक बहुत बड़ी एक कॉंट्रिबिशन बहुत बड़ा आने मरे समय में एक रास्ता होगा विकास की रहा पर आगे पढ़ने हैं। लगबग 12 बीगा से जादा जमीन वहां पर उद्विवाक के नाम पर हमने की हैं। और उसके बाद वहां पर लगबग 30 से 40 छोटे इंडस्ट्रिल यूनिट्स वहां पर हम खापित करने के प्लैनिंग कर रहे हैं। चाहे वो फ्रूट प्रोसेसिंग की बात है चाहे वो हमारे हैंड लूम से जुड़े हुए फैशिम डिजाइन से जुड़े हुए अलग लग प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन उसी इलाखे को डवलब करके वहां पर इंडस्ट्रिल एक्टिवेटी वहां पर शुरू हो सके उस दिश्टी से हमने आज इसकी शुरुआत की है और मुझे पूरा ब्रोसा है कि आने वाले सुमय में निश्टी तुरुप सिर्फ का लाब हमको मिलेगा है। क्योंकि प्राइबट सेक्टर का इंवेस्टमेंट में मुझे लगता है कि हिमाचल पर्देश में डॉल्प्रेंट को एक बहुत बड़ा सहयूब दे सकता है। और इसलिए हमने इस सरकार बनने के प्रिश्टाथ एक प्रियास किया हिमाचल पर्देश में, ग्लोबल इंवेस्टर्ज मीट का बाहर से लोग आएं हिमाचल परदेश में आकर के यहां पर इंवेस्ट करें ताकि हिमाचल के विकास के लिए वो लोग दान दे सके उस रिश्टी से भी हमने बहुत सारी चीजों को लेकर कासे पहले बे आके बीट में कहा है मुझे इस बात की प्रसंता है कि उस ग्लोबल इंवेस्टर मीट में आदनिया पढ़ान मंत्र मिरिंद्र मोदी जी भी हमारे बीट में आए और मोदी जी के आश्री बात से आज वो प्रजेक्ट आगे बढ़ा साड़े तेरह हजार क्रोड रुपए की ग्राउंड ब्लेकिंग हमने फर्स्ट पेज में आदनिशन हमेशा जी के हाथों से करवाई जगत्प्रकाश नड़्ड़ी हमारी पार्ची कराश्टी जख्टी उस कारिक्रम में रहे और दूसरी ग्राउंड ब्लेकिंग अभी हमारी माचल प्रदेश में हमारी सरकार के चार वर्स के कारेकाल में पूर्य होने के पश्चात मंडी में हमने कराई जिसमें 28,000 क्रोड रुपए की ग्राउंड ब्लेकिंग की गई ग्राउन प्लेगिंग का मतलब यह है कि काम की शुरुआत की और आने वाले समय में बहुत जल्दी वो प्रजेक्ट वह दामीन पर दिखेंगे छोटा परदेश लेकिन नई करीके से काम करने की पत्विती को हमने आगे बढ़ाने की कोशिश की है जिसके मात्यम से हमारे नौजवालों को रोजगार की संभावने भी उसमें मिलेंगी और उसके साथ साथ में रोजगार के साथ साथ में परदेश के विकास में भी यह सारी श्री जाराम ठाकुर ने कहा कि भारत सरकार ने नालागड में बनने वाले लगभग 150 करोड रुपे की लागत के पहले मेडिकल डिवाइस पार्क को मनजूरी दी है। बाखली में स्वास्थे उपकेंद्र, तांदी में नया पटवार सरकल, फंगैर में वन इरिक्षन, कुटीर और राजकिये वरिष्ट माध्यमिक पार्चाला शामलीधार के नए भवन निर्मान की घोशना की। राजकिये प्रात्मिक पार्चाला मज्ञान को राजकिये माध्यमिक पार्चाला में स्तरोनत करने की घोशना की। उन्होंने प्रात्मिक पार्चाला बाखली में दो अतिरिक्त कमरों का निर्मान करने की घोशना की। इस अफसर पर भारत रत्न लता मंगेशकर के समरिती में दो मिनिट का मौन भी रखा गया। इस अफसर लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। इस अफसर लोगों करें ट्विटर आट DPRHP, लाइक करें फेस्बुक पेज इंफरमिशन और पॉलिक रलेशन्स देपार्मेंट हिमाश्र प्रदेश। विजित करें वेबसाइट www.himashalpr.gov.in इसनक में इतना ही कल फिर होगी मुलाकात दीजे इजाज़त नमस्कार। प्रदेश प्रदेश में इन्ट ट्रदेश जाएट प्रदेश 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 अलेशन्स देटार्मेंट